नमस्ते, आप सबका वेलकम है Simran Ki Rasoi में। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ macroni aloo ki sabji। ये सब्ज़ी इतनी बढ़िया लगती है ना, ये सूखी सब्ज़ी है। अगर आप जैसे ऐसे भी खा सकते हैं या फिर गर्मा गर्म रोटी के साथ भी, पर ये ऐसे खाने में काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगती है, भले ही चाहे वो सब्ज़ी क्यों ना हो। तो गैस को ऑन करके कढ़ाई रख दो, इसके अंदर दो गिलास पानी डाल देना है, साथ ही साथ एक छोटा चम्मच तेल, नमक चुटकी भर डालकर अच्छे से मिला लेना। और पानी में आप देखेंगे जैसे इस तरह से उबाल आ जाए तब इसके अंदर आपको डाल देनी है मैक्रोनी। ये मैंने एक कप जितनी मैक्रोनी ली है, एकदम अच्छे गर्म पानी के अंदर इसे हम डाल देंगे और इसे हमें 80% तक ही पकाना है, लगभग तीन से चार मिनट के लिए। तो आप देखेंगे कि तीन से चार मिनट के बाद मैक्रोनी कुछ इस तरह से हो गई है। तो इसे हम इस तरह से छन्नी में निकाल लेंगे। अब सब्ज़ी बनाने के लिए हमें चाहिए उबले हुए आलू, यानी कि बॉइल्ड पटेटोस, लगभग चार से पाँच और दो से तीन बारीक कटे हुए प्याज। कढ़ाई में दो चम्मच तेल में चौथाई चम्मच जीरा डालकर ये बारीक कटे हुए प्याज, दो से तीन बारीक कटी हरी मिर्ची और चौथाई चम्मच अदरक लहसुन के पेस्ट डालकर इसे आपको अच्छे से भूनना है। प्याज हल्का गुलाबी हो जाए तब तक। उसके बाद इसके अंदर आपको डाल देने दो टमाटर एकदम अच्छे से पीसे हुए। मैंने ये दो टमाटर को काट कर मिक्सर में डालकर पीस लिया था और बस इसे भी डालकर आपको दो से तीन मिनट तक अच्छे से भूनना है ताकि टमाटर का कच्चापन दूर हो जाए। अब आती है मसाले डालने की बारी। तो सबसे पहले मैंने इसके अंदर डाल दिया आधी चम्मच धनिया पाउडर, आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर और नमक स्वाद के अनुसार। ज़्यादा मसाले भी नहीं डालते हैं, फिर भी आप चाहें तो नमक और मसाले अपने स्वाद के अनुसार डाल सकते हैं। अच्छे से इसे मिक्स करते हुए एक से दो मिनट तक भूनना। अब इसके अंदर आपको डाल देने की उबले हुए आलू। मैंने लगभग तीन से चार उबले आलू के छोटे-छोटे लिए थे, बड़े ले रहे ना तो इसके टुकड़े कर लेना, छोटे ले रहे तो ऊपर का छिलका निकाल कर बस बीच से काट लेना। उबले हुए ये आलू डालकर अच्छे से मिलाकर मैंने इसके अंदर ये पकी हुई मैक्रोनी और थोड़े से धनिया के पत्ते डाल दिए। अब ये सूखी सब्जी है तो पानी वगैरह नहीं डालेंगे, बस इसे इस तरह से चलाते हुए तीन से चार मिनट तक पका लो। बनकर तैयार के बढ़िया सी macroni aloo ki sabji। ये ऐसे खाने में सच्ची में इतनी बढ़िया लगती है ना, कब आपने इसे प्लेट में डाला और कब खाया आपको पता भी नहीं चलेगा। ये इतनी स्वाद वाली है। या फिर गर्मा गर्म रोटी के साथ तो ट्राई करना। और यहाँ तक आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching.